आज का ड्रामा होने वाला है इंटर्नल लव अब ड्रीम का एपिसोड नमबर चोवन आपके जानकारी के लिए बता दो लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करने के पोज़े पैसा नहीं लगते हैं अगर ड्रामा अच्छा लगे तो शेयर भी करते हैं अपिसोड के स्टाइड में हम देखते हैं कि बाइफ यंग जो सैड मोलेकर किंक्यूम में वापस आती है जहां पर उसे गौट जंग यंग से मुलाकात होती है गौट जंग यंग कहते हैं क्या तुम्हारी मुलाकात डौग वासे होई तो वह कहती है क्यों नहीं अंकल अây कि मिरी क्या गलती है मुझे समझें आहां उस ने उस समय नहीं आ रहा उसने मुझसे जूट की हो मैं पागलो की तरह उसका इंतजार करती रहीं और तो बाइन को देखते हैं जो कि बंदा होता है जहां पर मियाव लोफोवा ही डायन आती है और उसको रिजिज करती है उसके वह गुटनों को बैठ जाता है कहता है कि महारानी के लिए को मैं आजाद तो हो गई हूं लेकिन मुझे अपनी सक्यापाने के लिए मुझे मेडिटे जो कि लिए और उसे कुछ पावर देती है वहां से काया हो जाती है जिसके वाद से चीडमन का तो खुषी का सिकाना ने रहता वह जोड़ जोड़ से चिलाने लगता है कि मैं राजा हूं मेरे पास सक्दिया है इस्टर रांग को डून रहे होते हैं और यहां पर यहां पर इसलों मेरे दोनों के साधी कि कर से मिले रहे हैं मैं मजड़मुझेग करनी है कि क्या लाज को रहे हों कर दोना ships मैं मुझे उन्हें कहता है कि क Connie जलदी हमें जलना होगा होगा जो डॉंगवा ना उन्हों ने मियाओ खाई मतलब मियाओ खाई से वहां से तूट के पापस आ गया जल्दी चलो वह सब चोड़ो जल्दी चलो डॉंगवा ने बुलाया है वह फैंग वैली के गेट पर हैं वहां पर इंतजार कर रहे हैं तो यह तीनों लोग वहां पर चले लगाओ मैं अंदर जा रहा हूं जो जो मियाओ लूफ है ना वह इसके अंदर ही है तो वह कहते हैं लेकिन तुम इसके अंदर क्यों कैसे जाओगे उसने तुम नुकसान पहुंचा जिया तो तो कहते हैं कि आप चिंता मत को दरसल में पस कुछ ऐसी डार्क एनरजी है जिसक पूसते हैं कि यह बताओ यह यह थीक तो आए ना तो वह तो महां पर आसु के आसु कोन की रक्षा कर रहा था तो यहां पर चॉंगली बताता है कि नहीं दरसल वह मारे गया और इतना कहते हुए चॉंगली आप बहुत हो ज़्यादा है अब मिस्टर यांग की हालतों बहु हो तो मंदर नहीं जा सकते हैं कि मुझे उसे मारना होगा उसने मेरे दोस्ते मेरे भाई को मार डाला मतलब वो जो राजा थे उनको मार दिया तो वह कहते है लियंग्शंक की तुम ऐसा नहीं कर सकते हैं तो तुम्हें भी जान से मार देगा तुम अपनी मौत को दावत दे तुम्हें पता नहीं है क्या डॉंगवा ये एक लौता ऐसा है जो पूरी संसार में उसको मतलब मियौलोफों को मार शकता कर तुम अंदर जाओगे तो तुम मौत के मौ में अंदर जा रहा हो तो वह कहता है इससे फर्ट नहीं पड़ता मैं उसे चान से मार दूंगा या मर तरिवार बागी प्रजा द्प्रशा कर सके लिए की चुछ तो बाति के दूसे के बाद राजा की को पंद कर रहा हुटा है बाइ फैंक जो को देखते हैं जो की लेटी होती है और कुछ सोच रही ते मलब साइड होती है महाँ पर उससे मिलने के लिए चैंग्यो आती है वोट कब बैठ जाती है चैंग्यो कहती है कि तुम ठीक तो हो ना मुझे पता है तुम्हें बहुत ज़्यदा बुरा लग रहे हैं मैं इस के अगनम गई थी तो वहाँ नहीं थी मैं उन से कभी नहीं कहतीं कि नहीं करती Ugh कि रॉल के रॉल उने से तुम मारा मन हलका हो जागा तुम ढ़ांडे दुम थोड़ी सी अच्छा लीव मैं रॉना नहीं चाहती हैं मैं अगर अपने पता को मेरे पता को पता चले गए यह सब क्यों मुझे छोड़कर चले गए और वो साइद वापस नहीं आगे तो मेरे पीटा को बहुत बुरा लगेगा और साइद उनका प्यार पर से भरोसा भी उड़ जाएगा चेंगियो कहती है कि तुम चिंता मत करों मैं जाते हूं लियंग्शों को डूनती हू और पता करते हूं उसको जरू कुछ ना कुछ मालूम होगा और फिर वहां से चली जाती है आगे की सीन में हम डॉंगवा को देखते हैं जो कि फैंगिंग वैल में पहुंच गया होते हैं और वहाप पर जादू करते हैं जिसके चारों तरफ गुलाबी गुलाबी समा मतलब जाकर जो हों ता उसके वह कैते हैं कि मियाओ लॉफो जो यहीं पर यह वह अपने भीतर की डार्क और जी कौको बहार रिलीज कर रहा है मुझजे उसे मारना होगा उस डार्क औरनर्जी के उसके अंदर रहते ही क्योंकि अगर वह तार्क और बाहर निकल गई तो फिर उसका कोई कुल फिर नहीं गाड़ सकता मतलब उसे अभी मारना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है हम यहीं पर मियावलोफो को भी देख पाते हैं जो कि अपने सर्जीर से डार्क एनर्जी को रिलीज कर रहा होता है कि आगे रहे हुआ है जो कि कहता है कि सौसवानिको को मियाव श्म्स मांटन पर मढटन पे बेख दो तो वह जब डागे हैं कि तो सुछा कि रहा कई और तो हम आप्ट बहुत बहुत में कोई लडाई थोड़ी ना चलिया तो वह कहता है कि इस सिछीशन के इसाफ़ से मैं हां क जो सकते हैं तो और आप डोड़ाया है एक प्रोटेक्शन पिल्स है और एक वह एबॉर्ट्सन पिल्स है तुम्हें दोनों में से क्या चूज करना है ये तुम्हारी मर्जी है अगर तुम जो भी करोगी मैं तुम्हारे साथ हूं उसके बासे वह क्या करती है एक पिल्स उठा कर खा लेती हैं फिर वहां से चलिया या थी वहां पर गाना बरिम लगतै दिए ड़ाया हमारा व опасा पिल्स करऊ हैं उसके इसеро 2 सौच भी की बना होती है उस सारी प्यातिआ है महाराज दोन कर नियुकर आ पर ने मैं पर बहुत जादा मुछा तना मैं इतना जादा मैं इतना अज़ादा मैं उनके करीब नहीं distress प्रतकरा कि जाूल värा अम्हाराज बीन हो जाए हैं में नहीं कि filtering कियोंकि मैं सब्कैक्नेंट यह सी कोने कि क्यां जा बजै कि यृप्ड अनदर हो तो गया था है वं स्वह अधर तो गया था लेकिन ंशती办 रोकने में नकामियाब रहा हूं से पुरिए और समय हoms गार्क अर्ज वाहर आगा और मकिस्ट्रिश्टिणी का सरवनास मचा। 하में कुछ कड़िय Most को यहां होगा परक courts न हिंसरी होते हैं की को यहां किया सकते हैं किया हुआ कुछ को ही थ किति हुअ। पर देखते हैं मिश्टर यांग को मिस्टर यांग का क्या है और मैं जो कर दो कहते हैं और यह हैं और यह है तो भी दो कि आप जब होस्समें आई ना तो इसे सीखाना मेडिटेशन करने के तरीके और फिर वो कहती है कि अभी मैं मैं यहाँ से जा रही हूं तो हुथ कहती है क्यु कि कहां जा रही हूं कि चा actively का मैं रजा भी दृब सकते हो जब कभी परिसानी हो और कोई ऐसी वैसी बात हो तो तुम मुझे बता सकते हो अगर मैं वावश ना आऊ तो तुम इससे मुझे लेटर लिख देना और जब यह होस में आ जाए और मेडिटेसन बगरा करना सब कुछ सीख जाए तो मुझे बता देना तब मैं आऊंगी हैवन में इससे कुछ और सकतिया दे दूंगी और हैवन में कुछ मनलब प्यॉरिफाइब करने का तरीका इससे बता दूंगी जिसके बाद यह हैवन में रहने के लायक हो जागा पुरी तरीके से इमोर्टल हो जागा यानि हमर हो जाएगा कि बास मारी फैक्ट जो कि देख हैं और recovering यह दाधा और दहीं तुम्हारे दादा और PRESंसिबीलीटी इसलिए मैं पहले जो और हम उसे बात करेंगी उसके बात उ स्केंपस के उफ्रहाना पड़ेगा स्यूद्ट करणा में दकणा उसके तुम्हाँ झार तुम्हाफ कर देना यह ढूगकर है। किया हुआ तो मैं परिसान हो मुझे समझनी आ रहा है मैं क्या करूं बिना कुछ बता है बिना कोई मैंसर चोड़े यहां से चली गई वह प्रिद्वी पर चली गई है और वह कैसे इतना लंबा जिंदेगी जी एगी क्योंकि तुम्हें तो पता है ना स्वर्ग का एक दिन प् महरानी में इतना अव्यस्त हो गया है कि वह भूल गया है कि फैंगिंग वैली के लोगों ने मतलब सभी राजाओं ने सभी जितने भी बड़े इल्डर्श लोग थे वह अपने जान दे दिया मिया अलूफ हो के मतलब राजा के लिए मतलब पुरी संसार को बचाने के लिए मतलब कि यहां पर रहना भी खत्रे से खाली नहीं है क्योंकि आप सभी को कई अच्छी जगह पर रास्ता ढूंड़ना होगा फिर उसके वासे जाने लगता है तो रुकता है तो कहता है कि वैसे मिस्टर यांग ने एक खबर हुजवाई है उन्होंने कहा है कि महराज सब्सक्राइब के लिए खत्रा होगा तो वह कहते है तो फिर हम सभी को ले जाका किंक्यू में छोड़ देजा मतलब किंक्यू के तरफ कोई जगह देखो आश्रा देखो इसके बास से जीलू अपने भाई मैंक से बाते कर रही होती है कि भाई तुम ठीक तो होना मुझे पत प्रणाइब करें जो कि बहुती सिद्धत तरीके से अपने बेटे का इंतजार करी होती है गुन-गुन इसकुल गया होगा कब तक आया है मुझे अच्छा नहीं लग रहा है मुझे उसक्याद आ रही है तो महां पर गुन-गुन आता है कहता है मां मैं आ आ गया वह कहते है तहम है यह बonstorm हम सब्सक्राइब करें और उसमी लोगों के बाले काले हैं और मेरे बाल स discour कियों एप हमने से लाईनी से मिलना तो अमर दे होता हुए जो छोटे बच्चे होते हैं उनके बाल काले नहीं होते हैं सफेद ही होते हैं ऐसे ही कलर के होते हैं अलग अलग कलर के होते हैं तो वहाँ पे और भी इतने भी बच्चे हैं इमोडल मतलब जो अमर्ड लोग हैं उन सबके बाल सफेद है तो वह कहते हैं तुम चलना ना तो तुम ली से मिलना वह बहुत पहरी बच्ची है तो वह कहते है तो ली क्या उसके भी बाल सफेद हैं वह कहता है नहीं उसके बाल तो हम जरूर चलेंगे लेकिन थोड़ा समय और रुप जो देखते हैं जो कि उसके अंकल यानि बाइफंग को बताते हैं कि तो मैं पता है दुनिया में कोई भी आइसा डिस नहीं है जो बना नहीं सकती सिर्फ एक है मतलब एक ही डिस है जिसे क्योले प्लांट कहते हैं और वह पता है वह शुक्वती में ही लगती है वह प्लांट और यहां पर कभी नहीं लगती है एक बार पता है वह बच्पन में उसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा पसंद था तो वह यहां पर लेकर आई थी लगाने के लिए और तीन सो सालों तर उस पर मेहनत कर दी रहे उसे उसे लगा नहीं चुड़ा और बहुत कोसिस करता है लाश्ट में अघ्मार उसके नहीं लगा तो उसे चोड़ साना और उसके लिए वहां उस्का पिल्ए होते केक बना रही होती है जैसे महाराज को केक पसंद है वैसे मेरे बेटे को भी केक बहुत जादा पसंद है इसके लिए केक लेकर आती है और फिर गुंगुन का इंते जार करती है कि दूरता हुआ है कहता है कि मामें आ गया तो वह कहती है कि देखो मैं तुमसे बड़ी हो ना इसलिए मैंने चाल लिया तो बहुती है लेकिन मेरे स्कुल के जितने भी बच्चा ना उनकी मा कभी उनसे केक नहीं बटवारा करती वह सारी को दे देती हैं कि लेकिन वेटा हम थे हुता आप्मर यह गए लेकिन देखोम तुमने वहार्या था कि हम प्रिद्वी लोग पर है तो हम्में प्रिद्वी लोग के रुल को फॉलो करें तो वह कहती है अच्छा मैंने ऐसा कहा दा क्या लेकिन देखो अगर हम इमोटल वार्ड यानि स्वर्ग के रूल को फॉलो नहीं करेंगे तो जब हम आहां पर जाएंगे तो स्वर्ग के रूल को भूलने जाएंगे इसलिए मैं कुछ-कुछ रूल फॉलो करना चाहिए ना तो तुम खालो और वह खाने लगता है फिर वह कहती है कि तुम सैड ना हो मैं जल्दी तुम्हार लिए एक और पिस दे दूंगी मताब बस कुछ दिनों में तुम बड़े हो जाओगे तो मैं तुम्हें चाथ पिस दिया करूंगी तो कहता है फिर कहत तुम यह में तो मैं तुम जहां चलोगी मैं वहाँ पर चल दूँगा थकते हैं जो कि अपना मेडिटेशन कर रहा होता है इस जिन्दा हो गया होता है अमर हो गया होता है पूरी तरीक समय पर अभी कुछ चीजे तो बाकी होती है उटके जाता है और छीक उच ओश को प्रि के द्वारा तो तुम बाइफंग्जू के पास जाओ उसे सर्व करो वो तुम्हें बाकी की सक्तिया दे देगी मतलब बाकी का आगे का काम वो समझाएंगे यहां पर यह किंती होते हैं कि पर मुझे तो बताइए बाइफंग्जू कौन है और मेरा उनसे क्या रिस्ता है चीको बहुत ज्यादा अच्छा है आप जाइए बाइफंग्जू आपको इस पहार पर मिलेंगे उसके पास से हम देखते हैं महाराज डॉंगवा को देखते हैं जो कि मियाव लुफू से लड़ाई कर रहे होते हैं और हम देखते हैं कि यह सब कुछ एक सपने में देख रही होत गो जाता है उनसे पुछता है कि तुम क्या खेला हो बोलते हैं कि तो बहुता है तो चैसा हो सकता है कि हर किसी के पास होते हैं एक पापा और एक मम्स भी होती हैं मतलब यहां से इसे अपने पापा बाड़े में पता चलता चलता है गुन गो जाता है अपने माम से पूछता है कि मौ मेरेसे पापा हैं तो वह कहता है तो मायं न immense हम्स्वे जन्वों दिया है यह चोटे बच्चे जादा कीक नहीं खा सकते हैं और वो अखेले बच्चे को जनम दे सकते हैं और उनके पापा भी नहीं होंगे मुझे यह सब चीजे पिल्कुल भी पसंद नहीं आती है यह चैंगियों सेमिंग और लियंंग श्रौंग तीनों लोग झोंडे लुटरे होते हैं कि मियाओ लुफो का तारक नर्जी हैं उसे कैसे रोकासा अरौंग पता चलता ही किन्स्टुमेंट कुछ भी इसा नहीं जो इसे रोक सके मुझे योजार टारी का मिझो ऑप सब्सक्राइं लूग में रहना तो tentang वी वे घूटहा है कि देखते हैं जब पता चलता है कि उसके जितने भी डमन लोग के लोग है वह सबीं अपने सानिकों को बेजने से इनकार कर दिया और अपने इसाथी की जान ले लेता है फिर हम देखते हैं मिया उल्फो को कि अपनी सक्टिया बढने की कुछिश कर रही होती हैं मेडिकेशन वगेरा करके मैं हम प्रड़ को देखते हैं जिसकी सक्ष्क्तिय हो पाई जाती है कि मिस्टेर लियॉंग शूंग होते हैं कि देखो जो गॉड जैंग्यांग है और जो बाय के चाचा जी आ वह बाहर गेंग मैं किसी को भीज करूंगा कि उनके बारे में कुछ बतादे और तो में अपना ध तो में तो सो समझ के काम लेना चाहिए कि एक बार मिलना चाहता है कि अब समय नहीं है जल्दी खूल जाएगी और सबके षर्वनास होने लगे ली यॉंग शोंग आते हैं महाराज मानने को तयार नहीं है एक और रास्ता जुनना होगा चलो हम लग चलते हैं जो कि खाना खिला रही होती है गुंगुन को तभी उसे एक लेटर आता है लेटर में लिखा होता है कि आप जल्दी से पहाड के चोड़ी पे पहुच जाई है किसका लेटर है तो गुंगुन अब हमारा टाइम आ चुका है हमें फेरी लैंड में जाना होगा हम चीडमन को दे दोंग को आज तुम्हारा मरने का दिन है बस तुम तुम तायार होगा मैंजु यांक के मृत का बदला लेने आया हूँ और उनके आफर तलवार बादन मतलब तलवार से परहाल करते हैं जिसके अब बाइफंजू को देखते हैं जो कि छीगो उने से मिलते हैं चीगोच़ उने से बताते हैं कि मिस्टर यह किंगती है ठीक हो चुक है मतलब कुछ सक्थ्यों की जरूरत है और और पहाट कासालों पेली बार कफलता है तो कि पाहट और सथ्टिया प्रदान करने होगी लिए पर देकर बच्छे को बच्छे को नहीं एक बच्छे को बच्छे को ले जाओंगी तो वो कहते हैं कि ठीक है फिर जब जाने लगते हैं तो गुन-गुन बोलता है मां मुझे भी अपने साथ ले चलो ना तो उन्हें समझाते हुए कहते हैं कि बेता मुझे बहुत ही इंपोर्टेंट काम है और मैं जल्दी आ जाओंगी तो फिर चोटा बच्छा जो होता है तो मेरे सरन में आ जाओगे तो मैं तुम्हारे कुल को भी जाने दूगा वह कहता है कि तुम तो बस एक पपेट हो ना क्योंकि पहले डॉंग हुआ या मिया अलुफ हो दोनों मेंसे जिसकी जीत होगी तो उसके पपेट बन करा जाओगे तो वह कहता है ऐसा बिल्कुल भी जब वह लोग वह लड़ाई में जो भी जीते लेकिन मैं हमेशा से राजा रहूंगा और राक्षा सी वह मेरा क्या भी गाड़ सकती है मतलब ऐसे करके उसको भी बुड़ा बोला होता है यह मिश्टर यां को तो पता ही होता है कि पीछे मिया लुफ हो करी है मिया लुफ हो इसे उसके तरफ देखती है कहती है अच्छा ऐसा सोचते हो तुम तो वह डर जाता है ची डामन जैसे पीछे मुड़ा वह उसकी सकतिया चीनने लगती है तो जब वह सकतिया चीनने लगती है तो वह कहता है कि प्लीस मुझे माफ कर दो मैं ऐसा कुछ भी नहीं का मतलब वह इसे जान से मार अगर तुम इसे जान से मार डालोगी तो मैं तुम्हें डौंगुवा की एक से है बता हूंग वो उसे जान से तो यह जूर बोल रहा है इप बिल्कुल जूर बोलाई कि यह दॉंग हुआ का खास है यह आपको कुछ भी नहीं बताने वाला है लेकिन वह कुछ भी नहीं सुनती डायन जो होती है वह ची डामन को मार डालती है जब टीज डामन पुरी तरीके से मर जाता है तो जो दाना होती है महलों को वह कहते हैं अब अपिस्ट में तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ टार टाप बाई बाई और हाँ वीडियो लाइक कर देना प्लीज